तो स्वागत है फिर से आपके अपने चैनल में जिसका नाम है विकीज़ क्लासरूम, जो कि बना है एट टू ट्वेल्थ क्लास के बच्चों के लिए और स्पेशली Mathematics के लिए। पहली वीडियो आई होप आपने देख चुके होंगे, जिसका जिसका मैंने लेटेस्ट वीडियो जो है अपलोड किया था बेसिक क्लास का एडिशन और सब्ट्रैक्शन से रिलेटेड है। आज हम उसी टॉपिक को आगे बढ़ाएँगे। ये भी छोटी सी वीडियो है जो इनटू और डिवाइड के पैटर्न में बना है। इनटू और डिवाइड के अपन कुछ कैलकुलेशन के पैटर्न के तरीके देखेंगे। आइए शुरू करते हैं, बिना समय गंवाए स्टार्ट करते हैं। तो प्रीवियस वीडियो में या बेसिक क्लास की वीडियो में आपने देखा है कि मैंने आपको केस के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको चीज़ें बताई थी कि कैलकुलेशन करने के हमारे जो पैटर्न होते हैं बेसिक, वो होते हैं एडिशन और सब्ट्रैक्शन और मल्टीप्लिकेशन और Division, राइट। अब मैंने आपको बताया था ये जो है ये आपके कैलकुलेशन है, ये आप अच्छी तरीके से जानते हैं, लेकिन नंबर्स जो होते हैं, मैंने प्रीवियस वीडियो और हर एक वीडियो में आपको बताया भी होगा बेसिक क्लास की कि फाइनल आंसर आप कोई भी याद कीजिए तो आपको ज़्यादा अच्छे से याद आएगा। वो सिंगल नंबर में आता है, चाहे वो डेसिमल हो, फ्रैक्शन हो, या फिर बोलना चाहिए रूट में हो, रैशनल इरेशनल कोई भी हो, लेकिन वो जो नंबर होगा या तो पॉजिटिव या तो नेगेटिव। तो नंबर जो है उसको हम कह सकते हैं पॉजिटिव या नेगेटिव। सिंगल नंबर की बात कर रहा हूँ मैं, आंसर या फिर कोई भी एक नंबर फाइनल वाला, पॉजिटिव या नेगेटिव। तो जब ये नंबर आएँगे तो किस पैटर्न में आएँगे, कोई भी कैलकुलेशन अगर होती है तो। अब यहाँ पे मैंने पहले ही बताया केस वन, यहाँ लिख देता हूँ केस वन और ये केस टू, प्लस और माइनस, ये दोनों का आंसर आने का तरीका सेम है। ये तो इसके पहले वाली वीडियो आप जाके देख सकते हैं। केस टू, इनटू और डिवाइड, भाई इनटू में चीज़ें बढ़ती है, डिवाइड में चीज़ें कम होती है, एडिशन में चीज़ें बढ़ती है और माइनस में चीज़ें कम होती है। सिंपल सा लॉजिक है, लेकिन आंसर आने का जो पैटर्न है वो इनका सेम है, इसीलिए मैंने ग्रुप वाइज रखा है। ठीक, तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं केस टू के बारे में, इनटू और डिवाइड। केस सेकंड, इनटू और डिवाइड। फिर से कोई भी मिनिमम दो नंबर आपको चाहिए कैलकुलेशन करने के लिए, और वो कितने पैटर्न से आ सकते हैं ये आपको भी पता है। तो प्रीवियस वीडियो में भी मैंने लिखा चुका है, दोनों नंबर हो सकते हैं पॉजिटिव, इन दोनों के नंबर के बीच में इनटू या डिवाइड कुछ भी आएगा। सेकंड, दोनों नंबर हो सकते हैं भाई आपके नेगेटिव, इनके बीच में इनटू या डिवाइड जो भी आ जाए। Third one, first is positive, another is negative, fourth one negative और ये पॉजिटिव। इन चारों के अलावा कोई वैरायटी दो नंबरों की नहीं हो सकती किसी भी कैलकुलेशन के लिए, चाहे वो प्लस माइनस हो, इंटू डिवाइड हो या आगे कोई भी कैलकुलेशन हो। तो अब ये नंबर आ गए, प्लस माइनस आपने सीख चुके हैं प्रीवियस वीडियो को, मैं लिंक दे दूंगा, आप आराम से जाके एक बार उसको देखिएगा, उसके बाद यहाँ आगे बढ़िएगा। तो इंटू और डिवाइड के केस में क्या होता है, देखिए बहुत छोटी सी वीडियो है, फट से आपको समझ आ जाएगा। बस जो याद करने का, जो दिमाग में रखने का जो एक तरीका है वो क्या है, both the sign are same. देखिए अब साइन दो ही हैं नंबरों के, प्लस और माइनस, तो दोनों नंबरों के साइन या तो प्लस हो या दोनों के माइनस हो, या एक वर्ड में क्या बोला जाए, बोथ आर सेम साइन, बात खत्म। या फिर दोनों नंबर जो हैं उनके साइन क्या हो, डिफरेंट। अब आप उसको ये कह लीजिए, पहला प्लस दूसरा माइनस, पहला माइनस या दूसरा प्लस, जैसा भी है। तो सिंपली चाहे प्लस माइनस के केस में हो चाहे इंटू डिवाइड के केस में, both the sign are same. यहाँ पे मैं लिखा रहा हूँ both sign are same, both the sign are, यहाँ पे आर डिफरेंट, इतना याद रहेगा क्योंकि नंबरों के दो ही साइन है, प्लस और माइनस। बार बार मैं रिपीट कर रहा हूँ ताकि आपके दिमाग में बैठ जाए। नंबरों के दो ही साइन होते हैं, पॉजिटिव या नेगेटिव। अब जब उन दो नंबर को आता है तो हो सकता है दोनों नंबर सेम सेम साइन के हो, दोनों डिफरेंट डिफरेंट साइन के हो, आगे पीछे। तो इनटू हो या डिवाइड हो, जब इस पैटर्न में आए, जब दोनों नंबरों का साइन कैसा हो, सेम हो, तो आपका जो फाइनल आंसर आएगा कैलकुलेशन करने के बाद वो होगा पॉजिटिव। सिंपल। जब साइन डिफरेंट होंगे तो आप इनटू कर रहे हैं या डिवाइड कर रहे हैं, उनका फाइनल आंसर जो आएगा वो होगा माइनस।
एक छोटा सा एग्जांपल ले लेता हूँ। कैलकुलेशन तो आप कर ही लेंगे क्योंकि आपको तो टेबल आता ही आता है, ठीक, या फिर आपकी जो भी शॉर्ट ट्रिक्स होगी उस तरीके से आप Multiply कर सकते हैं। लेकिन मेन प्रॉब्लम होती है साइन की, जो कि फाइनल आंसर में लगाया जाता है। तो जैसे हमने प्लस माइनस सीखा था, एक बढ़िया सी स्टोरी बताता हूँ। मैंने आपको एक नंबर दिया, कोई भी नंबर, और मैंने बोला कि उसको आप ऐड करो। अभी थोड़ी देर के लिए आप इंटू या डिवाइड भूल जाइए, फाइन। मैंने दिया आपको प्लस टू, ऐसे मैंने आपको दिए दस नंबर, बीस नंबर, पचास नंबर। अभी आप इंटू डिवाइड नहीं जानते हैं, और मैं बोला उसको आप ऐड करो, या जो भी मैंने आपको प्लस माइनस करने बोला उसको मैंने कहा आप ऐड करो, फिलहाल ऐड करो, इससे आप समझ जाएंगे। तो आप दो नंबर को कितने बार लिखोगे, टेन टाइम्स, दस बार, plus two plus two plus two plus two plus two, ऐसा करके आप दस बार लिखोगे। तो फाइनल आंसर आपका क्या आएगा आपको पता है, ट्वेंटी। तो इस ट्वेंटी को मुझे तो कलेक्ट ही करना है, ऐड ही करना है, क्यों ना मैं जो उतना समय प्लस करने में लगाया है, plus two plus two plus two ऐसा कर करके, और मेरा आंसर आ रहा है टेन टाइम्स में ट्वेंटी। तो क्यों ना मैं उस प्लस टू को इंटू कर लूँ टेन से, टू का टेबल पढ़ लूँ या टेन का टू टाइम्स पढ़ लूँ, जैसा भी है। तो देखो यहाँ पे ये टेन भी कैसा है आपका, पॉजिटिव दिख रहा होगा। तो फिलहाल दोनों तरीके से प्लस माइनस और इंटू, तो ये कितना आ गया, प्लस ट्वेंटी। अगर आप लोग थोड़ा सा मेहनत करें और अपना लॉजिक लगाएं तो आप समझ सकते हैं कि ये प्लस माइनस जो है वो क्या है, वो लॉन्ग मेथड है, और इनटू डिवाइड क्या है, ये है शॉर्ट मेथड। इसीलिए हम जब भी मेथड बोलते हैं तो प्लस माइनस क्या है, कितने टाइप के मेथड होते हैं मैथ्स में कैलकुलेशन के, तो हम बोलते हैं plus minus into divide, right, बिल्कुल। तो मेथड जो वर्ड आता है वो कैसा बना, लेकिन वो मेथड, मेथड का ग्रेड क्या है, तो प्लस माइनस जो है वो लॉन्ग मेथड है और इनटू डिवाइड जो है वो शॉर्ट मेथड है। डिवाइड में आप देख सकते हैं माइनस टू, ठीक, मुझे माइनस टू के फॉर्मेट में टेन टाइम्स पीछे जाना है, ठीक है।
तो तब भी यहाँ पे कितना होगा, देखो अब ये पॉजिटिव और ये सॉरी ये पॉजिटिव और ये नेगेटिव, तो डिफरेंट साइन मतलब माइनस, तो यहाँ पे क्या आ गया माइनस ट्वेंटी। आप अपने पुराने कंसेप्ट से इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। मैंने सिंपल कहा both the sign are same, चाहे वो प्लस हो चाहे माइनस हो, तो इंटू करो डिवाइड करो प्लस लगा दो। Both the sign are different, into करना है या डिवाइड करना है वो बात की बात है। आंसर आएगा आपका नेगेटिव। कैलकुलेशन या टेबल पढ़ के आप सॉल्व कर लीजिए। क्लियर है? अब मुझे वापस अगर पीछे आना है, सोचिए ये है ट्वेंटी, ठीक, मुझे पीछे आना है मतलब कम करना है, ठीक, तो मैं ट्वेंटी को टू से क्या कर दूंगा, डिवाइड, तो मैं कहाँ पहुँच गया, टेन। टू टेन से डिवाइड आपको आता है। तो देखिए यहाँ पे वैल्यू बढ़ रही है, साइन को आप ध्यान रखिएगा। अब मैंने जब डिवाइड किया तो क्या हुआ, कम हो गई, बीस का आधा या जैसा भी समझिए, ये हो गया टेन। तो वैसे ही प्लस का शॉर्ट मेथड इनटू, माइनस का शॉर्ट मेथड डिवाइड, इसमें भी वैल्यू क्या हो रही है, कम हो रही है, वो भी शॉर्ट फॉर्म में। तो एक छोटा सा रिवीजन हमने पहले भी देख चुके हैं, केस टू की बात, इनटू और डिवाइड। नंबर का फॉर्मेट यही रहेगा, दोनों प्लस दोनों माइनस, एक प्लस एक माइनस एक माइनस या प्लस। इसको आप सिंपली क्या बोल सकते हैं, both the sign are same, both the sign are different, क्योंकि नंबर जो होते हैं, मैं बारह बोल रहा हूँ, these are the number, positive और नेगेटिव, उनके दो ही साइन होते हैं, प्लस या माइनस। वो इस पैटर्न में आ सकते हैं। जब भी आप इनटू करें या डिवाइड, रिपीट कर रहा हूँ, इनटू या डिवाइड दोनों के लिए, जब दोनों नंबरों का साइन क्या होगा, सेम, तो आप multiply करेंगे तो नंबर बढ़ेगा, वैल्यू नंबर में बड़ी दिखेगी, साइन जो भी है। डिवाइड करेंगे तो वैल्यू कम होगी, साइन जो भी है। तो लेकिन साइन आने का जो पैटर्न है वो इन दोनों में पॉजिटिव होगा, प्लस माइनस या माइनस प्लस जैसा आपने पढ़ा है, या मैंने क्या कहा, डिफरेंट साइन। तो इनमें इनटू करो या डिवाइड, आंसर क्या आएगा, नेगेटिव। अब टेबल आपको आता है, उसको ध्यान से यूज़ करके आप उसको सॉल्व कीजिए। तो ये रहा इनटू और डिवाइड का एक छोटा सा वीडियो। नेक्स्ट वीडियो हम कुछ और बेसिक कैलकुलेशन को लेके आएंगे, उसके बाद हम सिलेबस स्टार्ट करेंगे। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए अपने कलीग्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा, और बने रहिए मेरे इस चैनल में। Thank you very much.
Renderforest.com.